वेलकम बैक गाईस तो माई यूटिव चैनल माई नीम है जुर्ग आज की एक्षन वीडियो हने वाली है वालक फ़ल्क मल्टी उनिवर्स के बारे में तो देखते हैं क्या रिव्य होने वाला तो चले वीडियो इस्ट्राट करते हैं लेकिन उसके पहले आप लोग मेरे चैनल लेके बैठे हो देखना गडबढ़ना हो जाए और आपका तो बता नहीं लेकिन जॉश ब्रॉलिंज डेड़पूल 2 में केबल बने थे उनसे बहुत बड़ी गडबढ़ हो गई है क्योंकि फाइनली है एड्मिटेड की उनको ग्रीन लांटन का जो शो बनाया जा रहा है ल लेकिन लांटन की कहानी आ खदम नहीं जाती क्योंकि अमको यह पता चल चुका है किसको डिरेक काने वाला है एकलीस के फर्स्ट टू एपिसोड जो है जेम्स हाविस डिरेक करेंगे जिन्होंने से बले ब्लाक मिरर की कुछ एपिसोड्स डिरेक के है इनका नाम यह नोंने बनाई थी अब इनकी नई मुवी फ्रेंकिन्स्टाइन जो की नेट्फिक्स के लिए बनाई जा रही है वो पूरी तरह से बनके तयार है इसमें जेकब एलोडी होंगे क्रिस्टफर वॉल्स मिया गौत और हमारे ऑसकर आईजिक खमाल की बात है मिया गौत ने ब्लेड में क इमोशन्स चालू हो जाएंगे और बहुती जल्दी से उनका मतलब था कि इस साल के एंड तक सद्रन हेमिस्फियर में अगर आप नहीं जानते तो कॉंटेक्स्ट के लिए बता देता हूं कि यह हिंट दी जा रही है ब्रजील कॉमिक कॉन को लेकर जिसमें वो स्पाइडर मै फेवरेट स्क्रीम फ्रेंचाइजी क्या साथवा पार्ट स्क्रीम सेवन बन के तयार हो चुका है इसको थेटर में रिलीज किया जाएगा 29 वरवरी 2026 को मूवी को डिरेक्ट कर रहे है केविन विलियमसन जिन्हों ने पिशली वादी डिरेक्ट करी और इसमें निव केमबल जो कि पहली वाली स्क्रीम मूवी में में अक्टरस थी वो रिटर्न कर रही है सिग्नी प्रेसकॉट तो एक में इंटरस्टिं होगा लेगन डीसी की तरफ से एक और काफी इंटरस्टिंग ख़बर सामने आई है जेमस गन ने एक नई डीसी मूवी को ग्रीन लिट कर दिया ह अफिशली अनाउंस करके और जो आप सोच रहे हो वैसा नहीं होने वाला इस मूवी में बेसिकली रॉबिन्स की मूवी होगी जिसमें हमको डिक ग्रेसन और जेसन टॉट दोनों की कहानी दिखाए जाएगी जो यंग और्फन थीव्स की तरह ऑपरेट करते है और अपने आ अनिमेशन का मिक्स देखने को मेलेगा तो I don't know I'm not 100% on board with this idea लेकिन फिर भी जब तक कुछ देखने को नहीं मिलता तब तक वेट करते हैं I mean Spider-verse मूवी को लेकर भी इनीशली लोगों ने यही का था बट लुक हाव डाट तरन आउट तो बी अगर आप नहीं जानते तो जोक यहीं पर छुपा हुआ है क्योंकि यह आदमी चौते पार्ट में मर चुका था अब ग्यारवे पार्ट में आकर भी यह वही काम करेगा जो पहले दूसरे तीसरे चौते पांचवे छटवे शाटवे आठवे नौवे दसवे पार्ट तक कि अगया है फिर आपको लाने का क्या फाइब लब कर क्या लोगे अब जिक सो पूट पूट कौन सा चीट कोड लगाया है मौत का मुझे भी बता दे रेचल जिगलर जो कि स्नो वाइट में स्नो वाइट का रोल प्ली करने वाली है उन्होंने रिसेंटली फिर से को स्टेटमे देने के लिए बड़ी फेमस है और इनको कुछ समय के ले बंद करके रहा गया था सनो वाइट की तरह तो रिसेंटली उन्होंने यह कहा कि स्नो वाइट का जो ओरिजिन है, मतलम उसको नाम का जो ओरिजिन है, उसको हम लोग चेंच करने वाले हैं, इनकेस व्कैस दोंट जो अनिमेटेड मुवीज में स्नो वाइट इसलिए बोला जाता है विकॉज अवर कलर और अब स्नो वाइट की जो लाइव अक्षिन मुवी आ रही है उसमें उसको उसका नाम इसलिए मिलेगा क्योंकि उसने एक बहुत ही हेवी स्नो स्टॉर्म सर्वाइव किया है किसने खुला अब बाहर निकल गए फिर आप आप ही मार्वल डीसी और बॉइस जैसी सूपर हीरो फ्रेंचाइजी के लिए काम कर सकते हैं इन फाक्ट और भी पॉप कल्चर मीडिया पे जो बड़ी बड़ी चीज है क्योंकि इनके स्टूडियो ने डिसाइड किया है कि यह लोग सूपर इसमें शर्त यह है कि यह तभी किया जाएगा जब मुवी उतनी ही बनी होगी मतलब अगर मुवी पूरी शूट होके कंप्लीट हो चुकि है तो फिर वो चेंजर नहीं करे जाएंगे इस हिसाब से तो कोई मुवी कभी रिलीज ही नहीं हो पाईगी लेकिन मेरा सवाल यह प पहली वाली मुवी से 50% कम है और अब ऐसा अनुमार लगया जा रहा है कि यह मुवी अपने फर्स वीकेंड में 50 मिलियन कर ले तो बहुती बड़ी बात हो जाएगी और फिर यह भी सुनने में रहा है कि जैसे बाकी मुवी जब रिलीज होने वाली होती तो उससे पहले उसक एक टेस्क्रीनिंग कराते है फ्लैश की तो एक एक तेड़ साल पहले से करवाई जा रहे थे कहा कहा नहीं दिखा है उस पिचर को वैसे जोकर की कोई टेस्क्रीनिंग मुई जिस दिन रिलीज होई उसी दिन सब ने देखी है मारा तभी समझ जाना चाहिए था और इस मूव देखने को मिली हमें एड इसमें निकोलेस केट्स पाइडर मैन जैसे तो दूर दूर तक नहीं दिख रहे है डिटेक्टिव बोले थे डिटेक्टिव फिर सिड्नी स्वीनी जी परिशान है पापे राजियों से गर्वालों से कहते कि एक बार उनको बिकीनी में बाहर भेज परिती जी है हम कुछ तस्वीरे लेंगे फिर वह आराम से जा सकती है बागवान भी कैसी कैसी तकलीफे दे देता है नहीं सालो तुम तो नहीं हो अगर सुड़नी स्वीनी सिम संस्थान का नाम खराब कियाना तो देख फिर जोल के नमन जो की सूसाइड स्कॉइड में रिक फ्लाक सीनियर बनके आ रहे है डी स्यू में तो उनसे किसी ने पूचा कि यार तुमारे पापा तो आ रहे है क्या तुम भी आओगे तो नहीं का पीसमेकर सीजन टू नो वे आइसा शो कभी करी नहीं मेरे लिए है ही नहीं वो शो मतलब पक्के में आ रहा है फिर इसके बार ब्राइड विंडरबम जो की अब मार्वल के अनिमेशन और टेलेविजन स्टूडियोज के हेड बन चुके है उन्होंने कहा कि अगाथा जो उनका सबसे कम पैसे खच करने वाला शो है उसी तरह से अब वो बाकी के मार्वल शो भी बनाएंगे मतलब कम पैसा लगा के ज्या विल्वर सर्फर के डिजणी प्लस सीरीज पर काम कर रहे है अब यह कब आएगी यह तो वह बनाने वाला भी नहीं मता सकती, मैट शेक्वान की बात कर रहा है, क्योंकि मैट शेक्वान इसको बना रहे हैं, जो कि फेंटास्टिक वोर पर काम कर रहे हैं, फिर मोस्ट प्रब तो 40 पिच्चरे बच्चों पी बना दोगे हमारे बच्चरे बलेड का क्या होगा फिर टीसी को लेकर और भी खपरे मिलनी शूरू हो चुकी है पिच्चर बोलके बताया है वो 2026 पे रिलीज होगी और सूपरमान की कहानी जहां पे खतम होती है काइन वहीं से पिक अप करीगी ऐसा बोला जा रहा है I don't know how that is going to happen क्योंकि सूपरमान तो अर्थ पे है और कारा जो है वो किसी एक तूटते हुए एस्टरोइड पे फसी रहती है जब ये कहानी टेक लेस करती है कुछ AC type का है और ये complete करने के बाद इस मूवी को लिखने वाली नोगेरा जी जो है वो टीन टाइटन्स की मूवी पे काम करना शुरू करें फिर Andrew Garfield से जहां जाते है बंदे से तो पूछ लेते कि भाई Spider-Man मनोगे की नहीं बनोगे तो कब बनोगे और वंदा भी मना नहीं कर रहा है जब भी पूछे जा रहा है तो बोलते था yes definitely definitely the boys played मेरा मतलब है कि जब भी होगा तो मैं करूँगा अगर कहानी अच्छी होगी तो definitely I will return to the role I mean I love the character and the joy that he brings Zane मतलब कर रहे हो सीथे बता दिया करो ना बस ये बताओ कब कब I want to know कब फिर अब ऐसे सुनने मेरा कि Marvel जो है वो अपने ब्रैंड को थोड़ा सा चेंज करने की कोशिश कर रहा है जो movies अभी तक वो 12 प्लस के लिए बनाते हैं अब वो 14 से 18 प्लस के लिए बनाई जाएगी और इसका मतलब ये है कि जो mutant सागा हो के आने वाली उसमें हमको और भी जादा gruesome, gritty, R-rated movies देखने को मिल सकती है और इसका reason बहुत simple है Marvel अब उस audience को target करेगा जो Marvel देखते देखते बड़े हुए हैं जिन्नोंने अपना बचपन Marvel के साथ बढ़ा किया है तो इसलिए अब 18 Marvel को आए हुए 16 साल हो गए 18 साल से बढ़ो के लिए Marvel के साथ बढ़े होने वाले बहुत बढ़े हो चुके हैं आप थोड़ा सा दायरा बढ़ा करो अपना फिर Captain America Brave New World जो कि February में रिलीज होगी उसको लेकर काफी सारी information मिलना स्टार्ट हो चुकी है सबसे पहले तो ये कि इसमें अपियर होने वाली सेबरा का कैरेक्टर थोड़ा सा अल्टर किया गया है मतलब कॉमिक बुक्स में वो एक इसरेली एजेंट होती है कि युकाइस टोट लो कि अवीडस चो कौन है तो बस इतना कहूँगा कि ये भी स्मैश करने की शक्ती रखता है जोटा लेकिन कर देता है Speaking of which ऐसा बोला जा रहा है कि Captain America Brave New World अब रिशूट्स के बाद अपने काफी बड़े आख को चेंज कर चुकी है जिसका मतलब ये है कि ये मुवी खतम होने के बाद या फिर इस मुवी के बीच में ही कहीं पर ये प्रॉबिबली World War Hulks Hulks plural पतंगा उसके साथ कनेक करेगी लेकिन कहानी बस यहीं बे खतम नहीं हो जाती क्योंकि World War Hulks के साथ-साथ ये मल्टिवर्स के साथ भी कनेक करेगी फैस यही देखना बाकी रह गया था Council of Kanks के बाद हलकों की Council करेंगी के इसमें Smash और आप लाइफ में कुछ smash कर रहे हो या नहीं उस like बटन को करो नहीं तो आपकी चाय में भी कॉक आप लोग ने देखा आप लोग बताने वीडियो कैसे लगा अच्छे लगा तो सब्सक्राइब लाइक शेयर करना मत भूल